पड़न मुवी को उनको पाकिस्तान में जाके रिलीस करना चाहिए हिंदुस्तान में नहीं क्यूंकि वो कहता है सुवर के बच्चा यह नहीं है इधर सियफ नहीं है उन्हों ऐसे जिहादियों को कठिन से कठिन सजा देने से ही उनका खात्मा हो सकता है सभी लोगों के सामने इनको फासी देना चाहिए और फासी देने के बाद इनका जो डेड़ बाड़ी रहता है इसको समंदर में फेक देनी चाहिए अगर यह जिहादियों को जो जिहादी के करते हैं उनको मरण दंडन देना है भारत देश और इडी विश्व में पूरे विश्व में यह जिहादी मानसिकता और जिहादी मानसिकता के संगटना और जिहादी मानसिकता रहने वाले युवा और उग्रवाद जो चल रहा है यह बहुत बड़ा ग्यांगरीन बनके उबर रहा है अभी रिसेंटली आसाम में साथ हिंदू कार्यकरतों को जिहादियों ने मार डाला है ये जो मार डाला है इसके लिए कठिन से कठिन करम सरकार लेना चाहिए और ये जो मारने का काम हो रहा है इनको मरण दंडन ही देना चाहिए ऐसे करके हम राष्ट्रपतियों को जिल्लादिकारी के स्तुरूं हम यह मनवी दे रहे हैं, क्यों कि जिहादियों का जो मानसिकता है, इसको जो प्रचुर पढ़ा रहे हैं, जो लीडर्स हैं, और जो समाज के कुछ लोग हैं, जो इन लोगों को उन्मत तता करके उगरवाद म धकेल रहे हैं धकेल के इन लोगों से ऐसे हत्याय करवा रहे हैं इसको जिहाद का नाम दे रहे हैं जिहाद का नाम मतलब जिहाद एक धर्मयुद्ध है और धर्मयुद्ध में मरने के बाद उनको जन्नत की प्राप्ति हो जाएगी ऐसे कहकर यह युवाओं को ऐसे कामों में उनका खात्मा हो सकता है इसके लिए जो ये करते हैं उनको सारवजनिक रूप से मतलब सभी लोगों के सामने इनको फासी देना चाहिए और फासी देने के बाद इनका जो डेड बॉडी रहता है इसको समुदर में फेक देनी चाहिए जन्नत का नसीब कब हो जाएगा जो कबर आगर में डालके उनका डेड़ बाड़ी उनके परिजनों को नहीं देना चाहिए ऐसे करने से उनका मनोबल कम हो जाएगा और कानून में समविदान में ये बदलाव लाके सभी जिहादीयों को जो जिहादी के करते हैं उनको मनन दंडन देना चाहिए ये आगर जो जिहादीयों को सबक चिकाना चाहिए उन जिहादीयों को आज सबक हम से करना ही चाहिए क्योंकि ये जिहादी लोग क्या कर रहे हमारे माभेनों को लूट रहे हमें उनको पचास साल से में गुलबर के मेरे रहा हूं पचास साल में हमने मामूद चाचु के कर हम उने सनम जोदर करना चाहिए की पाकिस्तान है क्याया है की सब करना चाहिए उसको यहां पर सब लोगों को इरितियास मालूम है हमारे भारत वर्ष में साथ हजार मंदीर जो मचीद बन चुके है लेकिन हमने तो सिर्फ उसमें तीन मंगा था तीन आयोद्या काशी मतुरा यह तीन मंगा था एक से तो हमने कानूनिय लिया है अभी मतुरा औ सबक नहीं सिखाए तो जो साथ हजार मंदीर मचीद बने हुए है हर एरिया में वह सब हम वापस मंदीर में करण कर देंगे हम